सल्मान के रेस्ट्री बॉक्स ओफिस पर कोई खास कमाल नहीं कर रही है वहीं फिल्म को क्रिटिक्स के तरफ से भी मिक्स रिव्यूज मिले है फिल्म ने अपने पहले हफते में सिर्फ 148 करोड की कमाई की है वहीं अब रेस्ट्री के डिरेक्टर रेमो डुसुजा को भी जोरदा जटका लगा है खबरों की माने तो सल्मान ने रेमो की डांसिंग फिल्म में काम करने से मना कर दिया है आप सोच तो जरूर रहे होंगे कि हाली में सल्मान ने एक इंट्यूवे को दरान कहा था कि वो भारत और दबंग द्री के बाद रेमो की डांसिंग फिल्म में काम करेंगे तो अब ऐसा क्या हो गया जो भाईजान ने इस प्रोजेक्ट से करनी काट ली मीडिया रिपोर्ट की माने तो रेस्ट्री को मिले खराब रिस्पॉंस की वज़े से सल्मान ने रेमो की डांस फिल्म को ठुकरा दिया है लगता है भाईजान रेमो के साथ दुबारा रिस्क लेना नहीं चाते हैं यही वज़ा है कि उन्होंने ऐसा फैसला लिया है बता दे कि सल्मान जल्दी भारत की शूटिंग शूरू करने वाले हैं इस फिल्म में उनके साथ प्रेंक चोपड़ा नजर आएंगी वेल अब देखना तो दिल्चस्प रहेगा कि सल्मान रेमो के साथ आगे किसी फिल्म क कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बॉलुवर्ट से जुड़ी खबरों को जानने के लिए हमारे साथ बने रहें